Hello friend, Priya spicy kitchen में आप लोग का स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ kekda. Kekda बनाने के लिए मैं kekda को धो के साफ करके अच्छी तरह अभी रखी हूँ। उसको kekda को हम मैरिनेट कर देते हैं। पहले रखते हैं हल्दी पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच Red chilli powder और एक छोटी चम्मच नमक। उसको सब मिला देते हैं, अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। ये मैं मिक्स कर दी हूँ। अभी गैस ऑन करेंगे, उसमें एक पैन बैठाया हूँ, उसको अंदर देंगे एक चम्मच oil. मैं इधर सरसों तेल यूज़ कर रही हूँ। उसको देंगे kekda, उसको फ्राई करना है अच्छी तरह। Kekda हमारा फ्राई हो गया है, उसको हम प्लेट में निकाल उसके वही कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच oil. इधर मैं आलू यूज़ कर रहा हूँ, आपको यदि आलू पसंद नहीं है तो आप मत यूज़ कीजिए, ये ऑप्शनल है। मैं आलू को छोटे छोटे टुकड़ा में काटा हूँ, उसको हम फ्राई करेंगे। आलू हमारा फ्राई हो गया है, ऑलमोस्ट रेडी है। उसको हम भी निकाल देंगे उसी प्लेट में एक साइड में। और उसी कढ़ाई में और दो चम्मच तीन चम्मच oil देंगे, एक तेज़पत्ता, उसके बाद डालेंगे दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, एक इलायची, उसको हमें हल्का फ्राई करना है। उसके बाद देंगे एक मीडियम साइज वन प्याज मैं काट के रखी हूँ, उसको हम डाल देते हैं। प्याज को हमको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है अच्छी तरह। प्याज मेरा गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है, ये देखिए। उसके बाद डालेंगे Red chilli powder एक चम्मच। इधर मैं ओनियन का पेस्ट भी यूज किया हूँ, प्याज का एक मीडियम साइज प्याज की पेस्ट करके रखी हूँ, उसको डालते हैं, डाल देते हैं पेस्ट, उसको मिला देते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, इसको मिला देंगे। एक छोटी चम्मच Garam masala, उसको दो मिनट के लिए मसाला को पकाना है। उसके बाद डालेंगे जो Kekda हम फ्राई करके रखे थे, Kekda और आलू की उसी एक साथ ही डाल देते हैं। डाल के उसको अच्छी तरह मिलाना है। उसके बाद डालेंगे हम एक टमाटो मीडियम साइज़ और एक चम्मच हमको नमक डालना है। हाफ कप पानी देंगे, उसको अच्छी तरह मिलाएंगे। मिलाने के बाद उसको दस मिनट के लिए ऐसे ढक के रख देंगे, पकाएंगे उसे। ये देखिए हमारा दस मिनट हो गया है। इतना अच्छी खुशबू आ रही है और मसाला भी बहुत अच्छी से पका हुआ है। उसको अच्छी तरह मिला देते हैं। इसमें देंगे और एक कप पानी, मिलाएंगे। उसको दो मिनट के लिए ढक देंगे, ढक के पकाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरा दस मिनट हो गया है, दो मिनट उसको निकालते हैं। देखिए इतनी अच्छी बनी है, हमारा रेसिपी तैयार हो गया है। आलू Kekda मसालादार रेसिपी आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा मेरा रेसिपी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ज़रूर। और अभी हम निकाल के दिखाते हैं प्लेट में। ये देखिए मेरा Kekda का रेसिपी ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। इसको थोड़ा सा धनिया पत्ता में मैंने पत्ता।